Hello everyone, welcome to Step Up Academy. I am Doctor Ananya Dixit, your biology teacher. और आज ना मैं आपको ऐसी गलतियां बताने वाली हूँ जो आप ना हमेशा अपना Biology exam देते टाइम करते हो। तो ऐसी कौन सी गलतियां हैं उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो ये जो गलतियां होती हैं ना, हम इंटेंशनली करते हैं, we are bound to do it, okay, वो हो जाती है। तो mistakes to avoid during biology exam वो मैं बताऊंगी कि कैसे 35% से आप 90% प्लस ला सकते हो। बस ये गलतियां जो है ना आपको अपने एग्जाम के टाइम पे नहीं करनी है, स्पेशली बायो एग्जाम के टाइम पे, ओके। तो कौन सी गलतियां होती हैं जो हम क्या ना चाह के भी करते ही हैं, मजबूर हैं। Writing a long paragraph, paragraph नहीं लिखना है हमें, पॉइंट्स में आंसर लिखना है, क्योंकि जो एग्जामिनर होता है, जो कॉपीज चेक करता है ना, वो पैराग्राफ में ढूंढने में उसको आंसर ना इरिटेशन हो जाती है। तो भाई क्यों इरिटेट करें हम उसको, हम पॉइंट्स में आंसर लिखें और वो पॉइंट्स रीड करें और हमें मार्क्स दे दें। पैराग्राफ में उसको वर्ड सर्च करना पड़ता है कि जो पूछा गया है वो एक्चुअल में लिखा है या नहीं, पॉइंट्स वो खट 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 पढ़ लेता है, है ना। तो इसलिए पैराग्राफ अवॉइड करें, पॉइंट्स में आंसर दें, जितने आप पॉइंट्स लिखो अच्छा है, ओके। तो सबसे पहले बात तो ये हो गई कि हम पैराग्राफ पे पैराग्राफ लिखे जा रहे हैं, नहीं, सिर्फ पॉइंट्स में आंसर लिखना है। दूसरा क्या है, राइटिंग मोर देन रिक्वायर्ड, जितना पूछा है उतना ही लिखो, पूरी चीजें लिखने की जरूरत नहीं है, ओके। तो जितना रिक्वायर्ड है ये डिपेंड करता है आपके मार्क्स पे। अगर 3 मार्क्स का क्वेश्चन है तो आप 3 मार्क्स के अकॉर्डिंग ही लिखो, और अगर 5 मार्क्स का क्वेश्चन है तो 5 मार्क्स के अकॉर्डिंग ही लिखो, ठीक है। अब 3 मार्क्स के आंसर में आप पूरी अगर शीट भर दे रहे हो तो कोई मतलब नहीं है इसका, क्योंकि आपको मार्क्स 3 ही मिल रहे हैं, वो बढ़ा के आपको 5 नहीं दे देंगे। तो हमेशा ना मार्क्स के हिसाब से लिखो कि क्या पूछा गया और कितने मार्क्स का है, मार्क्स पे ज़्यादा फोकस करो, ओके। अगर पूछा गया है व्हाट इज फोटोसिंथेसिस, 2 मार्क्स में या 1 मार्क में या 3 मार्क में, तो आप डिफाइन कर दो, डेफिनेशन लिख दो। और अगर वही 5 मार्क्स में लिखा है तो आप उसको 5 या 3 मार्क्स में दिया है तो आप उसको पूरा डिफाइन करोगे और उसकी जो स्टेप्स हैं वो भी लिखोगे, ओके। जो फोटोसिंथेसिस की 3 स्टेप्स आपके NCERT बुक में दिए 10th वालों के, वो पूरा आप लिखोगे, ओके। तो हमेशा मैं अपनी क्लास में भी बच्चों को बोलती हूँ, बच्चे पूछते हैं मैम इतना ही लिखना अगर ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो मेरा हमेशा जवाब यही होता है कि बच्चों बेटा आपको मार्क्स देखना है, ठीक है, वो सारी चीज़ें मार्क्स पे डिपेंड करती है। तो जितना जितना कॉम्पैक्ट में आप ज़्यादा दोगे ज़्यादा अच्छा होगा। Okay, not drawing the diagrams. अब भाई डायग्राम्स ना बहुत ज़रूरी हैं। बायो का पेपर, आप बायो का एग्जाम बिना डायग्राम्स के, आप बायो बिना डायग्राम्स के पढ़ ही नहीं सकते हो। अब कुछ लोग होते हैं जिनको डायग्राम याद है, उन्होंने बना दिया, अब लेबलिंग नहीं करी तो वो भी बात गलत है। हमको लेबल भी करना है कि ये डायग्राम है और इसके ये ये पार्ट्स, और डायग्राम में ना जो होता है सही करेक्ट लेबलिंग के मार्क्स होते हैं। आपने ड्रॉ कर दिया और आपकी लेबलिंग अगर सही नहीं है तो आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे। ओके, तो आपको लेबल भी करना है, डायग्राम की लेबलिंग भी करना है और डायग्राम बनाना है। पाँच मार्क का क्वेश्चन है तो डायग्राम तो बनाना ही बनाना है, चाहे लिखा हो या नहीं लिखा हो, डायग्राम आपको बनाना ही है। Diagrams are very important in biology exam. Okay, तो आपके पास टाइम नहीं है, जो भी है आप एक रफ डायग्राम, वो आपका ड्राइंग स्किल्स नहीं देख रहे हैं, लेबलिंग होना चाहिए और समझ में आना चाहिए कि भैया हाँ हमने किडनी बनाई है, किडनी की जगह एप्पल मत बना कर आ जाना। ओके, फिर नेक्स्ट क्या है, not utilising the reading time fruitfully. Okay, तो जो आपको स्टार्टिंग के 15 मिनट्स मिल रहे हैं आप उसको आप कर ही नहीं रहे हो, यूटिलाइज ही नहीं कर रहे हो। आप उसको क्वेश्चंस देखो और आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ मुझे ये आंसर आता है और ये आंसर मेरे को थोड़ा अच्छे से नहीं आता, इसमें थोड़ा सोचना पड़ेगा। तो रीडिंग के टाइम पे ना आपको ये सारी चीज़ें डिसाइड कर लेनी है और उस टाइम पे क्या करना है कि जब आप पेपर लिखने बैठो तो आपको जो आता है पहला वो अटेम्प्ट कर लो, जो आता है आपको पहले वो अटेम्प्ट कर लो। अगर आपको ऐसा लगता है कि जो एग्जामिनर है वो इरिटेट हो जाएगा आप अगर दूसरा सेक्शन पहले कर ले रहे हो या कुछ ऐसा, तो सेक्शन नंबर आपको ज़रूर मेंशन करना है, क्वेश्चन नंबर भी आपको सही मेंशन करना है। ओके, तो ठीक है वो देख लेंगे, चेक कर लेंगे कि अच्छा ये क्वेश्चन है, ये सेक्शन है। ओके, बट आपको रीडिंग टाइम पे समझ में आ जाता है कि मैं इस आंसर के लिए श्योर हूँ, मैं इस आंसर के लिए मुझे थोड़ा सोचना पड़ेगा। तो जिसमें आप श्योर हो पहला वो खटखट खटखट लिख दो, और जो इसमें आप श्योर नहीं हो उसके लिए या तो स्पेस छोड़ दो या फिर उसको सबसे लास्ट में करो। ओके, बट अगर आप लास्ट में कर रहे हो तो आपको सेक्शन और क्वेश्चन नंबर आपको अपना डालना है। तो रीडिंग टाइम हमेशा यूटिलाइज करिए, क्वेश्चन हमेशा पढ़िए, और जो श्योर नहीं है और जिस क्वेश्चन में आप श्योर नहीं हो कि मुझे थोड़ा बहुत आता है, कुछ आइडिया है, तो आप वो कर लो। और कुछ क्वेश्चंस जो है हमें नहीं आते बट उसका आजू बाजू का आता है, हमें कोई क्वेश्चन तो छोड़ना नहीं है, जिस जो भी आजू बाजू का आता है ना वो लिख दो लास्ट में। पर ये सारी चीज़ें हमें एग्जाम के लास्ट में करना है जब हमारे पूरे आंसर्स क्वेश्चंस हमने लिख लिए हैं जिसके लिए हम श्योर हैं। ओके, और जिसके लिए हम श्योर नहीं है वो क्वेश्चंस लास्ट में।
ठीक है। फिर हम बात करते हैं नेग्लेक्टिंग NCERT टेक्स्ट मटेरियल। अब क्या होता है कि फोटोसिंथेसिस का जैसे मैं एग्जांपल दे रही हूँ, उसमें थ्री क्या है, थ्री स्टेप्स हैं। अब बच्चे थ्री को सेकंड को उसको फोर में कर देते हैं, उसको थ्री, थ्री स्टेप्स जो उसको फोर स्टेप्स में कर देते हैं, या थर्ड और सेकंड और थर्ड को मिला देते हैं। तो हम ऐसा करें कि अवॉइड मार्क्स तो मिलेंगे, बट अगर आप वही तीन स्टेप्स भले ही अपने वर्ड्स में लिखो, बट वही तीन स्टेप्स अगर आप लिखोगे तो वो अच्छा रहेगा। और NCERT बुक्स के टेक्स्ट आप यूज़ करोगे तो और भी अच्छा रहेगा। I know it's bit difficult but try to do that, okay, try to do that, try to use NCERT text quotes, quote them, okay. तो उससे क्या है ना कि सामने को लगता है हाँ, खुशी होती है, कॉपी चेक करने वाले को खुशी होती है कि हाँ बच्चे को आता है, ओके। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हमें NCERT टेक्स्ट मटेरियल को निगलेक्ट नहीं करना है। जैसे पॉइंट्स दिए हैं, जो दिया है वो लिखना है। फिर तो आप अपने वर्ड्स में लिखोगे ही, समझ में आना ज़रूरी है, फिर आप अपने वर्ड्स में लिखोगे, बट कहीं कहीं किसी किसी आंसर में हम ये टेक्स्ट यूज़ कर सकते हैं, ओके। तो जब आप पढ़ने बैठते हो ना, तो आप सोच लो कि अगर ये क्वेश्चन पूछा जाएगा फोटोसिंथेसिस का ये आएगा, तो मुझे ये तीन स्टेप्स मेंशन करने हैं। अगर <clears throat> डाइजेस्टिव सिस्टम का आएगा तो मुझे ये सारी चीज़ें NCERT की वहाँ पे कॉपी में अपनी लिखनी है, ओके। ये हमें बातें ध्यान रखनी है। तो ये जो थे, ये थी कॉमन mistakes जो हम बायो के एग्जाम के दौरान करते हैं और हमें इसको अवॉइड करना है ताकि हमारा पेपर बहुत अच्छा जाए, ओके। और मैं गारंटी के साथ बोल सकती हूँ कि अगर आप ये पांच बातें अपने दिमाग में बैठा लो, अगर आप इसको समझ गए कि हाँ भाई ये गलतियाँ तो मैं भी करता हूँ, मुझसे भी होती हैं या मुझसे हो सकती हैं, तो अगली बार से आप ये गलतियाँ नहीं करोगे और आप ना वो रहोगे, सतर्क रहोगे कि हाँ मुझे नहीं करनी है, ठीक है। तो ऐसी और वीडियोस के लिए आज ही Step Up Academy को सब्सक्राइब करिए। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, कीप वॉचिंग।